Latest updates के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ ही नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें।
Rajasthan में कोरोना का ग्राफ दिन प्रतिदिन बढ़ता ही जा रहा है। जानकारी के अनुसार बीते बुधवार को भी प्रदेश में इकहत्तर नए मरीज सामने आए, जिनमें से सबसे ज्यादा 30 राजधानी जयपुर के हैं। इनमें भी रामगंज से तेरह मामले सामने आ रहे हैं। इसके अलावा एक मृत्यु भी जयपुर में हुई और एक कोटा में हुई। इसी के साथ अब Rajasthan में संक्रमित मरीजों की संख्या 1000 के पार हो गई है, जिनमें से जयपुर के चार सौ तिरासी मरीजों में से अकेले रामगंज से 420 से ज्यादा मामले सामने आ रहे हैं। वहीं जानकारी के अनुसार प्रदेश में अब तक तेरह लोगों की मौत हो चुकी है। बहरहाल इसी बीच प्रदेशवासियों के लिए इस संकट की घड़ी में कुछ राहत की खबर आ रही है। जानकारी के अनुसार सीएम गहलोत ने बुधवार को आला अधिकारियों के साथ बैठक की। इस बैठक में लॉकडाउन को थोड़ा मॉडिफाइड बनाने पर चर्चा हुई। साथ ही इस बैठक में ये भी चर्चा हुई कि 21 अप्रैल के बाद क्या-क्या शुरू होगा। हालांकि प्रदेश में कोरोना संक्रमण के हॉटस्पॉट बने इलाकों में स्थिति बेहतर होने तक कर्फ्यू लागू रहेगा। जानकारी के अनुसार 21 अप्रैल से सरकारी कार्यालय फेजवाइज खोले जाएंगे। साथ ही प्रवासी मजदूरों के हितों को ध्यान में रखते हुए राज्य के ग्रामीण क्षेत्रों और औद्योगिक क्षेत्रों में औद्योगिक इकाइयों को शुरू किया जाएगा, जिससे इन प्रवासी मजदूरों को रोजगार मिल सके। शहरों में ये सुविधा शुरू होगी, लेकिन इसके लिए श्रमिकों के कार्यस्थल पर रहने की सुविधा है। साथ ही बाहर से आने वाले श्रमिकों के आने पर रोक रहेगी। साथ ही कृषि से संबंधित कार्य शुरू किए जाएंगे, लेकिन इस दौरान पूरी तरह से जारी नियमों और सोशल डिस्टेंसिंग का पूरा पालन करना होगा। सार्वजनिक निर्माण कार्य शुरू होंगे। साथ ही ग्रामीण मजदूरों के सामने आ रही आर्थिक संकट को देखते हुए मनरेगा को भी शुरू किया जाएगा, लेकिन इस दौरान मास्क लगाना जरूरी है और सार्वजनिक स्थान पर थूकना बैन रहेगा और अगर कोई थूकता हुआ पाया जाता है तो उस पर कानूनी कार्यवाही होगी। लेकिन इस दौरान शॉपिंग मॉल, सिनेमा, परिवहन के साधन, समारोह आदि पर बैन रहेगा। ये सब तीन मई तक बंद रहेंगे।